बिहार की राजनीति में नीतीश की नई सरकार में लालू के बेटे होंगे डिप्टी CM, आज करेंगे शपथ ग्रहण। मंगलवार के जेडीयू ने सर्वसम्मति से भाजपा के साथ संबंध तोड़ने का फैसला किया है। नीतीश कुमार ने सत्ता को चौंका देने वाले परिवर्तन में बिहार के मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है। आरजेडी के तेजस्वी यादव को डिप्टी CM के रूप में शपथ लेने के साथ जेडीयू प्रमुख नीतीश कुमार बुधवार को सीएम पद की शपथ लेंगे। पटना में जेडीयू के सभी सांसद और विधायकों के साथ नीतीश कुमार की बैठक के बाद राजनीतिक ड्रामा खेला गया। सभी सांसदों ने सर्वसम्मति से एनडीए गठबंधन को छोड़ने के लिए मतदान किया, जिससे राज्य में एनडीए की सरकार गिर गई है। पार्टी के समर्थन के बाद नीतीश कुमार ने राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंपा और 164 विधायकों की सूची सौंपी और बिहार में नई सरकार बनाने के लिए अन्य 7 दलों का समर्थन का दावा किया है। उन्होंने कहा कि पार्टी की बैठक में फैसला किया गया है कि हमने एनडीए छोड़ दिया है, इसलिए मैंने एनडीए के मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के बाद नीतीश कुमार ने राज्यपाल कार्यालय से निकलकर सीधे राबड़ी देवी के आवास पर तेजस्वी यादव से बातचीत करने गए, जहां उन्हें महागठबंधन के नेता के रूप में चुना गया और बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में एक नए कार्यकाल की शुरुआत के लिए भी, जिसके बाद तेजस्वी यादव के साथ दूसरी बार राज्यपाल से मुलाकात की और अपने सरकार बनाने के दावे पर मुहर लगा दी है।